हेलो दोस्तों, स्वागत है आयुर्वेदिक टिप्स विद शिवानी में। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एस्ट्रोजन के बारे में, जो पुरुषों और महिलाओं दोनों में ही पाया जाता है। एस्ट्रोजन की सही मात्रा दोनों के लिए ही ज़रूरी है, लेकिन पुरुषों के मुकाबले महिलाओं को एस्ट्रोजन की ज़्यादा ज़रूरत होती है। इस हार्मोन के बिना महिलाओं की बेहतर हेल्थ की कल्पना नहीं की जा सकती। उन्हें इसकी ज़रूरत अपने शरीर के आंतरिक कार्य के लिए होती है। गर्भावस्था और मोनोपॉज के समय एस्ट्रोजन हार्मोन की मात्रा घट जाती है। ऐसे हार्मोन आपकी त्वचा में चमक भरता है और आपको जवा दिखाने में मदद करता है। एस्ट्रोजन के लेवल ना तो शरीर में बहुत ज़्यादा होना चाहिए और ना तो बहुत कम। हार्मोन असंतुलित होना महिलाओं के लिए मासिक धर्म और गर्भधारण पर पड़ता है। अगर इसका लेवल शरीर में कम होता है तो आपको कुछ लक्षण साफ दिखाई देंगे, जैसे गर्मी लगना, सोने में दिक्कत होना, मूड में बदलाव और कोलेस्ट्रॉल के स्तर में बदलाव। अगर आपको लगता है कि आपके शरीर में एस्ट्रोजन की कमी है तो आप अपना लाइफस्टाइल सुधार सकते हैं और कुछ संतुलित आहार अपने जीवन में शामिल कर सकते हैं। आइए जानते हैं ऐसे कुछ खाद्य पदार्थों के बारे में, जैसे सूखे मेवे, किशमिश, खजूर और मुनक्के रोज़ खाएं। ये शरीर में एस्ट्रोजन के स्तर को संतुलित करने में मदद करते हैं। अगर एस्ट्रोजन लेवल बढ़ गया है तो ये उसे भी बैलेंस कर देंगे। अलसी के बीज आप अपनी डाइट में शामिल करें। आप इन्हें ऐसे ही चबाकर भी खा सकते हैं या फिर अन्य आहार के साथ मिक्स करके भी खा सकते हैं। इनमें काफ़ी मात्रा में फाइबर होता है, जिससे पेट काफ़ी समय के लिए भरा रहता है। ये वेट लॉस करने में भी मदद करते हैं और कोलेस्ट्रॉल भी घटाते हैं। तिल में फाइटोएस्ट्रोजन होता है। तिल में ढेर सारा फाइबर और मिनरल होता है। एक चम्मच तिल खाने से आपको आयरन, मैग्नीशियम और कैल्शियम मिल सकता है। आप चाहें तो तिल को उबालकर नमक और नींबू के साथ मिलाकर भी खा सकते हैं। 100 ग्राम तिल में नौ सौ तिरानवे माइक्रोग्राम एस्ट्रोजन होता है। तिल के तेल में भी एस्ट्रोजन की काफ़ी मात्रा पाई जाती है। काबुली चने नियमित खाने से आपके हार्मोन बैलेंस रहेंगे और एस्ट्रोजन की मात्रा भी बढ़ेगी। इनमें ढेर सारा फाइबर और प्रोटीन पाया जाता है। अखरोट की एक मुट्ठी को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। ऐसा करने से आपकी हेल्थ में सुधार आता है और ये शरीर के लिए ज़रूरी पोषक तत्व होते हैं। बीन्स ऐसी चीज़ है जिसे महिलाओं को ज़रूर खाना चाहिए। इसमें फाइबर होता है जो कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, साथ ही एस्ट्रोजन बढ़ाने के साथ-साथ ये ब्लड ग्लूकोज को भी बैलेंस करता है। महिलाओं को सोया प्रोडक्ट को भी अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए।
सोयाबीन पीटोएस्ट्रोन का अच्छा स्रोत होता है। आप सोया प्रोडक्ट जैसे सोया मिल्क, सोया दही, सोया का आटा आदि का सेवन करके अपने शरीर में एस्ट्रोजन की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। इसमें प्रोटीन की मात्रा काफ़ी होती है। इसमें कैलोरी की मात्रा काफ़ी कम होती है। ना ही इसमें कोलेस्ट्रॉल होता है। ये स्तन कैंसर में भी बचाता है। टमाटर, गाजर और नींबू का सेवन भी ज़रूर करना चाहिए। इनमें विटामिन सी की मात्रा काफ़ी होती है। आप इन्हें पकाकर खा सकते हैं या फिर इन्हें कच्चा भी खाया जा सकता है, क्योंकि इनमें ज़्यादातर फल होते हैं। डेयरी प्रोडक्ट जो महिलाएँ अपना वज़न कम करने के बारे में सोचती हैं तो उनके लिए डेयरी प्रोडक्ट बिल्कुल काम के नहीं होते, क्योंकि ये वज़न बढ़ाते हैं। लेकिन आप एक ग्लास दूध लेने के बारे में सोच रही हैं तो ये बिल्कुल भी बुरा नहीं है। दूध में उच्च स्तर में एस्ट्रोजन की मात्रा होती है। आप स्वस्थ प्रजनन प्रणाली के लिए आप रोज़ाना एक ग्लास दूध ले सकते हैं। आइए जानते हैं एस्ट्रोजन से भरपूर आहार लेने से क्या होता है। ये मोनोपॉज को कम करता है, ये ओवेरियन और स्तन कैंसर के खतरे को भी कम करता है। ये बालों और त्वचा में चमक को बनाए रखता है। ये स्ट्रोक से बचाता है और दिल के स्वास्थ्य के को सुधारने में मददगार होता है। महिलाएँ इन सब चीज़ों से अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। धन्यवाद।